जय मसीह के दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है यशायाह की पुस्तक, उसका इकसठवां अध्याय और उसका सातवां वचन। वचन कहता है, मेरे लोगों को लज्जा के बदले में दूना भाग मिलेगा, अपमान के बदले में वे अपने भाग के कारण जय जयकार करेंगे। अंत में वे अपने देश में दूना भाग प्राप्त करेंगे और सदा आनंदित बने रहेंगे। धन्यवाद पिता परमेश्वर, तेरे पवित्र सामर्थ्य वचन में अद्भुत शिफा है। तेरा वचन हमें शुद्ध करता है और तेरा वचन हमें एक साहस उत्पन्न करता है, उत्साह उत्पन्न करता है। आज का वचन हमें क्या बताता है? वचन हमें बताता है कि परमेश्वर में जिन लोगों को परमेश्वर ने चुना है, जिनको परमेश्वर ने अपना बनाया है, वो सदा आनंदित रहेंगे। भले ही आपने लज्जा सहन की हो, भले ही आपने लज्जा सता सताव सहन किया हो, भले ही आपके जीवन में लज्जा और सताव हो, लेकिन आपका जीवन आनंद से भरा हुआ है। क्यों आनंद से भरा हुआ है? नंबर वन, एक तो परमेश्वर आपके साथ है, उसकी आत्मा साथ है, उसकी आशीषें आपके साथ है। नंबर दो, आपकी बुद्धि परमेश्वर ने खोल दी है, वो बुद्धि जिसमें पता लगता है कि शैतान कौन है और परमेश्वर कौन है। हम अब तक नहीं जानते थे कि हमारे जीवन में शैतान भी काम करता है। हम समझते थे कि परमेश्वर ही हमारे जीवन में काम करता है, परमेश्वर ही बीमारियां लाता है, परमेश्वर ही दुख लाता है, परमेश्वर ही हमें परीक्षाओं में डालता है। लेकिन नहीं, गलत है। शैतान हमारे जीवन को पूरी तरीके से तहस नहस कर देता है, क्योंकि हम परमेश्वर की रचना है, क्योंकि हम परमेश्वर के समानता और स्वरूप में बनाए गए हैं। इसलिए शैतान नहीं चाहता कि हम सुकून से रहें, हम शांति से रहें। इसलिए शैतान हमारे जीवन में बहुत से बहुत से उतार चढ़ाव लेकर आता है। हालेलुया। लेकिन आज हम जान गए हैं, आज हमारे जीवन में कोई भी सताव होता है, हमें पता है कि कौन कर रहा है, किसके द्वारा हो रहा है। अगर हमारे रिश्तेदार के द्वारा हमें कोई सताव आता है तो हम जान जाते हैं कि शैतान उसके द्वारा काम कर रहा है। हालेलुया। और सबसे ज़रूरी यह है कि वैसे तो Bible में कई वचन हमें बताते हैं कि परमेश्वर हमारे साथ है, लेकिन मैं यहाँ पर दो वचनों की उल्लेख करना चाहूँगा जो रोमियो आठ के अट्ठाईस में है। उस वो कहता है कि और हम जानते हैं कि जो लोग परमेश्वर से प्रेम रखते हैं उनके लिए वो सब बातों के द्वारा भलाई को उत्पन्न करता है, अर्थात उन्हीं के लिए जो उसके अभिप्राय के अनुसार बुलाए गए हैं। दोस्तों, अगर आप बुलाए गए हैं, अगर आप चुने गए हैं, अगर आप परमेश्वर के हैं, अगर आप परमेश्वर के बंदे हैं, तो आपके जीवन में जो चीज़ भी घटित होती है वो आपके लिए अच्छाई ही उत्पन्न करती है। चाहे कितनी भी संसार के सामने, हो सकता है संसार ये समझे कि आपके दिन बुरे आ गए हैं, हो सकता है संसार ये समझे कि आपके जीवन में सताव चल रहा है, लेकिन वो सताव आनंद में बदल जाता है जब परमेश्वर का आशीष आपके जीवन में आता है, जब परमेश्वर का वचन के द्वारा आप अपने जीवन में चलते हैं। हालेलुया। और इसी का बत्तीसवां वचन क्या कहता है कि वो जिसने अपने पुत्र को भी नहीं रख छोड़ा परंतु उसे हम सब के लिए दे दिया, तो वो उसके साथ हमें सब कुछ उदारता से क्यों ना देगा। हालेलुया। प्रमाण है कि यीशु मसीह मरा, प्रमाण है कि यीशु मसीह ने बलिदान दिया, प्रमाण है कि यीशु मसीह मर के जिंदा हुआ। हालेलुया। और ये प्रमाण है, और ये प्रमाण इस वचन को सिद्ध करता है कि जब परमेश्वर ने अपने इकलौते पुत्र को नहीं रख छोड़ा, उसने इकलौते पुत्र का बलिदान दे दिया। किसके लिए? हमारे सुख के लिए, हमें आशीषों को देने के लिए, हमारे जीवन में आनंद भरा रहे, हम आनंदित रहें, हम उसकी शांति में बने रहे, इसलिए यीशु मसीह मरा और मर के जिंदा हुआ। तो ये प्रमाण हमने 2000 साल पहले देखा है, लेकिन आज हम उस आनंद को भुगत रहे हैं, हम उस आनंद में हैं, हम उस शांति में हैं, क्योंकि हम परमेश्वर के बच्चे हैं। इसलिए हमारा आनंद, इसलिए हमारी शांति कोई नहीं छीन सकता है, हमारा सुख कोई नहीं छीन सकता है, हमारा आशीष कोई नहीं छीन सकता है। हम परमेश्वर के बंदे हैं और हम आशीष पाने के लिए ही पैदा हुए हैं। हम सुख पाने के लिए ही हमने नया जन्म प्राप्त किया है। वो आनंद, वो सुख, वो शांति जो संसार की नहीं है लेकिन परमेश्वर की है, और वो हम में है यीशु मसीह के नाम से। तो आइए हम प्रार्थना करते हैं। पवित्र परमेश्वर, आज का दिन पवित्र है, तेरा वचन पवित्र है, तेरा नाम पवित्र है, और धन्यवाद तूने हमें अपना बनाया और अपने अपना बनाने के बाद वो शांति, वो सुख, वो आशीष हमें तूने दी मुफ्त में, इसके लिए हम तेरा धन्यवाद करते हैं। सुनने वाले हर भाई बहन के लिए सुख और शांति और आशीष मांगते धन्यवाद देते हैं। प्रार्थना आपने सुनी और कबूल की। आमीन, आमीन, आमीन।